हेलो एवरिभान कैसे हैं आपसब आपसब का सुवागत है आपके अपने चैनल पर आज हम सुजी और चॉकलेट का केक बनाएंगे जो की बहुत ही सॉफ्ट है और खाने में भी बहुत स्वाधिस्ट है घर की बस कॉमन सी चीजों से बन जाता है और बहुत ही स्वादिस्ट है, moist बनता है जा केक, तो बहुत ही easy बनता है, बिल्कुल भी time नहीं लगता है इसे बनाने में, और खास बात इसकी यह है कि मैं इसे कड़ाई में ही बनाऊंगी, अवन में नहीं बनाएंगे से, तो चलिए फिर start करते हैं, इस easy और स्वादिस्ट स चॉकलेट सूजी केक को बनाना, वीडियो देखने के बाद अगर रेस्पी अच्छी लगे तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट करें, इस केक को बनाने के लिए, मैंने यहां पर लिया है, एक कप रवा, सूजी जो मोटे वाली होती है, वो जादा कहटा नहीं होना चाहिए, दहीं आपका, और कोको पाउडर लेंगे, वन फोर्थ कप, और दूद लिया है, मैंने यहां पर, हाफ कप से थोड़ा सा जादा, लिया है, वन फोर्थ कप लिया है, कुकिंग ओयल, रिफाइन ओयल लिया है, और वन टी स्पून यहां पर अगर आप भी जुगी श्युजी भी पीस, भी आप चीनी, जाना मगशना काफ़ी एक्ट पेट काओ 미 battery क्रावानगत, चीनी देखां मैं बाफ़ी अब साथ करोको पावडर करें, इसमें ही और साथ में डाल देंगे दूद अब थोड़ा सा दूद मैंने इसमें बचार के रख लिया है वो बाद में काम लेंगे हम 2-3 टेवल स्पून के करीब और अब हम इस डकन को लगा कर ग्रैंडर जार के और इसे अच्छे से 30 से 40 सेकंड के लिए ग्रैंड कर लेंगे जैसे की घुमा लेंगे मिक्सी में इससे हमारी जो मेहनत है वो बच जाएगी हमें काम मेहनत करनी पड़ेगे और टाइम भी बचेगा हमारा अच्छे से पीस लेंगे सभी चीजों को मिक्स हो जाएगी ब्लेंड हो जाएगी सभी चीजें एक साथ और इसके बाद हम इसमें करके छोड़ देंगे कम से कम 30 मिंट के लिए इससे सूजी भी हमारी अच्छे से फूल जाएगी और इसके बाद हम इससे चेक करेंगे तो 30 मिंट के लिए आप एक साइड पे रख दें इस बैटर को जब तक हमारा बैटर सेट हो रहा है तब तक हम कडाई को भी प्री हीट कर डाला है यहां पर मैंने नौर्मल एक कडाई ली है जो सभी के गरू में होती है उसे मैंने डेड़् कप डाला है सॉल्ट का जो रेगुलर सॉल्ट होता है खाने वाला और इसकी जो लियर है सॉल्ट की यो कम से कब 1 इंच होनी चाहिए आपके की अंदर और इसे प्री हीट क यह करते हैं क्योंकि जैसे हम इसमें इसमें अपना native क क्रेट्ष में रखें तो वह पकना स्टार्法 हो यखें वहाँ तक हमारी ग्रीघा प्रीहिट हो रही है तब तक हम अपना प्राय केक टिंग तयार लेते हैं मैंने यहां पर राउंड शेप का केक टिन लिया है आप जो आपके पास अविलेवल हो केक टिन वो ही यूज कर सकते हैं तो सबसे पहले इसे ग्रीस कर लेंगे ओयल से अच्छे से ताकि जब भी हम इसमें केक अपना बेक करें तो नीचे से जले नहीं टिन हमारा अच्छे से हो गया है और अब हम इसमें डाल देंगे बटर पेपर अगर आपके पास बटर पेपर नहीं तो आप कोई सब्सेट ले लें उस पर इंग वह बगार हो और नेईच पहलम बढ़िए Bटर उते बटर अबग हeté आप तरह होुआ है करें लगा लिए इसी तरह से आपका खिर भी अच्छे से बेक होगा तो अब टेन भी त्यार है तो हम बैटर को चेक कर लेती हैं 30 मिंट हो गए हैं काफी ठिक हो गया है सुझी फूल गई है तो अब हम बचा हुआ दूद्ध भी इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से mix कर लेंगे गुमा लेंगे स्पून की help से और आप whisk वगएरा का use ना करें इस टाइम पे आप स्पून से ही mix कर लें इसे बैटर को एक दो मिंट के लिए अच्छे से mix करते रहेंगे काफी स्मूध हो गया है सारा बैटर तो अब इस टाइम पे हम इसमें डालेंगे baking powder बेकिंग पाउडर को आप एंड में ही डालें जब आपकी कड़ाई बगएरा जहां आप अवन में बना रहे हो तो अवन प्री हीट हो चुका हो बस baking powder डालते ही हमें फटा फट से केक को बेक होने के लिए लगा देना है और अगर इस ताइम पे आपको ड्राइ फ्रूट्स बगएरा जहां फिर टूटी फ्रूटी डालनी हो अपने बैटर में अपने केक में तो डाल सकते हैं तो consistency भी आप चेक कर लें पोरिंग वाली होनी चाहिए केक की तो इसे अब हम क डाल देंगे कडाई में बेक होने के लिए अगर आपकी वी कडाई का कवर वगारा ऐसा है जिसके उपर होल होता है तो आप उस होल को भी प्री हीट करते टाइम से अच्छे से कवर कर दें और अब मैं इसमें एक स्टेंड लगाने वाली हूँ अगर आपके पास ये स्टें सकता है कोई न कोई चीज का किसी न किसी चीज का स्पोर्ट जरूर होना चाहिए इसके अंदर तो मैं ये स्टेंड लगाने वाली हूँ जो मेरे प्रेशर कुकर में आया था और उसके बाद हम इसमें केक टीम डाल देंगे डरेक्टली लेकिन इस टाइम पे आपको बहुत ज्यादा केरफुल होना पड़ेगा क्योंकि घराई है बहुत ज्यादा गर्म हो जाती है हमारी तो इसे कवर करके छोड़ देंगे हम इसे कुट होने के लिए बेक होने के लिए को तो нашем मिन्त हो गए है दास मिन्त बात देखी है यह उपर से केक हमारा छोड़ा सा फलफी होन उपर की और आने लग गया है, इसका मतलब यह अच्छे से बेक हो रहा है, और आप लो हीट कर दें, जैसे ही आप केक को रखें, तो आपका गैस है, बिल्कुल लो करके छोड़ दें उस टाइम पे, और आप जहां पे 30 मेंट हो गए हैं, केक को बेक होते हुए, एक बार चेक क हैं, अगर हमारा नाइफ क्लीन आता, तो केक बिल्कुल बेक हो जाता, कुक हो जाता, लेकिन अभी थोड़ा सा कच्छा है, क्योंकि इसमें बैटर जो लगा है, इसका साइन है, यह कि अभी कम्पलीटली बेक नहीं हुआ है, तो इसके 10 मिंट बाद जाने कि टोटल 40 मिंट ह हो गए है, अब एक बार और चेक कर लेते हैं, केक ने सारे टिन को छोड़ दिया है, चारों तरफ से, सवी तरफ से, इसका मतलब अभी यह बेक हो चुका है, और एक बार फिर चेक कर लेते हैं, और देखिए अब बिल्कुल क्लीन आया है, नाइफ इसका मतलब हमारा केक बन क्विफ निकाल लेका तो कमसे कम 20 मिंट के लिए Marvel के लिए एक टंडा हो चुका कर लेगा एक में और एक बार समय केंगे नाइब और एक बटनांकर स्क्राइब करेंग तैने म… और देखिए कितनी असानी से केक निकलाया है टिन से क्योंकि हमने बटर पेपर लगाया था और अच्छे से बेक भी हो गया है कितना अच्छा कलर आया है स्पॉंजी दिख रहा है अगर आप चाहें तो ऐसे भी खा सकते हैं इस केक को लेकिन थोड़ा सा डेकुरेट करेंगे तो ज्यादा अच्छा लगेगा इससे जो क्रेक वगएरा है वो भी नहीं दिखाई देंगे यहां पर मैंने चॉकलेट स्प्रेड का यूज किया है ऐसे डेकुरेट करने के लिए आप कोई सा भी चॉकलेट ले ले जो डेरी मिल्क बाला होता है चॉकलेट वो ले सकते हैं और इससे मेल्ट करके इसके उपर लगा दे नाइप से इससे देखने में हमारा जो केक है काफी शाइनी लगेगा अच्छा लगेगा तो आप भी जुरूर ट्राइ करें इस केक को घर पर बहुत इजली बन जाता है और बहुत ही पसंद करते हैं बच्चे इस केक को बच्चों का फेवरेट रहता है आलवेज ये केक तो सभी केक को डेकोरेट करने के लिए मार्केट से इजली मिल जाती है और बहुत सस्ती मिलती है ज्यादा महेंगी भी नहीं आती इससे हमारा जो केक है काफी टिम्टी में लगेगा देखने में अगर आपके पास शुगर केंडी वगएरा नहीं अवलेवल है तो आप इस टाइम प अब इसे हम कट करके देख लेते हैं कि कैसे पका है कैसे बेक हुआ कितना सॉफ्ट बना है या स्पॉंजी बना है और देखिए कितना अच्छा केक बेक हुआ है एकदम जालीदार बना है बहुत ही सॉफ्ट बना है केक आप भी खा लीजिए और अगर आप साब को आज कीजिए मेरी रेस्पी अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें शेयर करें और कमेंट करके मेरे साथ जुरूर शेयर करें कि आपका केक ऐसा बना इस रेस्पी के साथ मुझे आपके फीड़ वैक का इंतिजार रहेगा